हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी स्मार्ट स्टूडियो में। आज हम physics में धारा के चुंबकीय प्रभाव से संबंधित महत्वपूर्ण एमसीक्यू को कवर करेंगे। इस टॉपिक को हम दो भागों में डिवाइड करके पढ़ेंगे। आज हम चुंबकीय फ्लक्स और विद्युत चुंबकीय प्रेरण से संबंधित महत्वपूर्ण एमसीक्यू को कवर करेंगे। तो चलते हैं सेशन की ओर। पहला प्रश्न है, चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी क्षेत्रफल से, चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी क्षेत्रफल से उसके तल के लंबवत गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को क्या कहते हैं? राइट आंसर है बी, चुंबकीय फ्लक्स या magnetic flux. चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी क्षेत्रफल से उसके तल के लंबवत गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। चुंबकीय फ्लक्स को फाई से प्रदर्शित किया जाता है। नेक्स्ट है, चुंबकीय क्षेत्र के समांतर रखे क्षेत्रफल से गुजरने वाली चुंबकीय फ्लक्स का मान क्या होगा? यदि चुंबकीय क्षेत्र में यदि क्षेत्रफल समांतर है तो इसका मान शून्य होगा, और यदि लंबवत है तो इसका चुंबकीय फ्लक्स का मान क्या होगा? अधिकतम। नेक्स्ट है, चुंबकीय फ्लक्स कौन सी राशि है? चुंबकीय फ्लक्स एक अदिश राशि है और इसे फाई से प्रदर्शित किया जाता है। नेक्स्ट है, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या होता है? फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर होता है, जबकि सीजीएस मात्रक क्या होता है? मैक्सवेल। एसआई मात्रक वेबर और सीजीएस मात्रक मैक्सवेल होता है। नेक्स्ट है, एक वेबर का मान कितना होता है? राइट आंसर है D, ten to the power eight maxwell. एक वेबर का मान ten to the power eight maxwell होता है। नेक्स्ट है, किसी धात्विक कुंडली से गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने से कुंडली में क्या उत्पन्न हो जाता है? राइट आंसर है सी, विद्युत वाहक बल। यह एक धात्विक कुंडली है, इसमें यदि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन किया जाता है तो इसके दोनों सिरों पर एक बल उत्पन्न हो जाता है जिसे विद्युत वाहक बल कहते हैं। नेक्स्ट है, किसी चुंबकीय कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने से विद्युत वाहक बल प्रेरित होने की घटना को क्या कहा जाता है? राइट आंसर है सी, विद्युत चुंबकीय प्रेरण। विद्युत वाहक बल उत्पन्न होने की घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहा जाता है। नेक्स्ट है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? राइट आंसर है सी, फैराडे ने। नेक्स्ट है, किसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान फ्लक्स में परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। यह फैराडे का कौन सा नियम है? यह फैराडे का द्वितीय नियम है। फैराडे के प्रथम नियम से विद्युत वाहक बल की परिभाषा पता चलती है और द्वितीय नियम से फ्लक्स और विद्युत वाहक बल का मान पता चलता है।
फैराडे के द्वितीय नियम से प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान फ्लक्स में परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होगा, अर्थात जो भी बल प्रोड्यूस होगा वह फ्लक्स में परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। नेक्स्ट है, किसी बंद परिपथ में उत्पन्न प्रेरित धारा की दिशा किसके द्वारा याद की जाती है? विद्युत वाहक बल जब उत्पन्न होता है तो उसमें विद्युत धारा की दिशा लेंज के नियम से याद की जाती है। बंद परिपथ में प्रेरित धारा की दिशा लेंज के नियम से याद की जाती है। नेक्स्ट है, लेंज का नियम किसके संरक्षण पर आधारित है? लेंज का नियम ऊर्जा के संरक्षण पर आधारित है। नेक्स्ट है, किसी परिपथ या कुंडली में धारा परिवर्तन के कारण उसमें विद्युत वाहक बल का उत्पन्न होना क्या कहलाता है? यदि हम कुंडली में धा-, धारा का मान परिवर्तित करते हैं तो इस कुंडली में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। इसको हम स्वप्रेरण की घटना बोलते हैं। नेक्स्ट है, किसी एक विद्युत परिपथ में धारा बदलने पर दूसरे परिपथ में प्रेरित विद्युत वाहक बल का उत्पन्न होना क्या कहलाता है? राइट आंसर है बी, अन्योन्य प्रेरण। यह एक कुंडली है, इसमें यदि हम धारा प्रवाहित करें तो इसकी पास वाली कुंडली में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है और इस घटना को हम अन्योन्य प्रेरण कहते हैं। नेक्स्ट है, स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण का एसआई मात्रक क्या होता है? हेनरी। हेनरी स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण का मात्रक होता है। नेक्स्ट है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना में यांत्रिक ऊर्जा का परिवर्तन किस ऊर्जा में होता है? इस घटना में यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। डायनेमो भी यांत्रिक ऊर्जा का परिवर्तन विद्युत ऊर्जा में करता है। नेक्स्ट है, एसी जनित्र या डायनेमो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर। एसी जनित्र या डायनेमो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट है, किस यंत्र द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है? डायनेमो द्वारा। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट है, विद्युत मोटर धारा के किस प्रभाव पर कार्य करती है? यह धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करती है। विद्युत मोटर धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करती है। नेक्स्ट है, विद्युत मोटर का कार्य सिद्धांत किसके नियम पर आधारित है? फैराडे के नियम पर। फैराडे के नियम पर विद्युत मोटर का कार्य सिद्धांत आधारित है और विद्युत मोटर धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करती है। नेक्स्ट है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति क्या है? मोटर। जबकि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में डायनेमो परिवर्तित करता है। नेक्स्ट है, विद्युत चुंबक का उपयोग कहाँ किया जाता है?
राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी में। यहाँ गलत टाइपिंग हो गया है, इसको आप इग्नोर करें। विद्युत चुंबक का उपयोग डायनेमो में, Transformer में और विद्युत घंटी इन सभी में किया जाता है। और विद्युत चुंबक किसकी बनाई जाती है? नर्म लोहे की। नेक्स्ट है, Transformer किस धारा पर कार्य करता है? Transformer केवल प्रत्यावर्ती धारा या एसी पर ही कार्य करता है, यह डीसी पर कार्य नहीं करता, क्योंकि डीसी हमेशा सिंगल लाइन में चलती है, जबकि एसी कर्व के रूप में चलती है। नेक्स्ट है, प्रत्यावर्ती धारा के वोल्टेज को बढ़ाने या घटाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? वोल्टेज को बढ़ाने या घटाने के लिए Transformer का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, Transformer किस सिद्धांत पर कार्य करता है? Transformer अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत और विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है और यह वोल्टेज को बढ़ाने या घटाने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, Transformer का कोर बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर है सी, नर्म लोहे का। Transformer का जो कोर होता है उसको बनाने के लिए नर्म लोहे का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, फैराडे के द्वितीय नियम को क्या कहते हैं? फैराडे के द्वितीय नियम को लेंज का नियम भी कहते हैं। इस नियम अनुसार चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर विद्युत वाहक बल के बराबर होती है, अर्थात जितना विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है यह चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन पर डिपेंड करता है। Thanks for watching. यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।